वैशाली की लड़ाई काफी रोचक है क्योंकि एक तरफ बाहुबली मुन्ना शुक्ला हैं तो दूसरी तरफ veena devi हैं जो पिछले बार भी वो सांसद रह चुकी है और इस बार भी वो ljp के सीट पर मैदान में है। और सुबह से ही लोगों की जो कतार है वह काफी लंबी है और लोगों में एक उत्साह नजर आ रहा है सुबह से ही, और लोग यहाँ पर आ रहे हैं और उनका यही कहना है कि पहले हम मतदान करेंगे और उसके बाद ही जलपान करेंगे। हमारे साथ कुछ लोग भी हैं, उनसे भी बात करेंगे। ये बताइए कि इस बार मुद्दा क्या है आप लोगों के सामने, वैशाली की जनता के सामने मुद्दा क्या है, किन मुद्दों के आधार पर आप लोग वोट कर रहे हैं?
ये लोग जो अपने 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 हर प्रकार मुश्किल जो चाहते हैं कि ये खड़ा हो, इसके बाद हमारा ये प्रॉब्लम दूर हो, अपने अपने हर रंग का अपना अपना प्रॉब्लम।
इस एरिया की अगर बात करें तो जो समस्या थी, जो प्रॉब्लम के बारे में आप बता रही हैं, वो दूर हुआ या वो अभी भी
तो ऐसा तो कुछ दूर हुआ, कुछ तो ही बाकी ही है।
कुछ दूर हुआ, कुछ बाकी है। कुछ और भी लोग हैं, उनसे भी बात करेंगे। ये बताइए कि आप लोगों के मन में मुद्दा क्या है, आप लोग वोट करने जा रहे हैं तो दिमाग में मुद्दा क्या चल रहा है?
विकसित भारत को बनाना है, ठीक है, विकसित भारत बनाना है।
सर ये बताइए कि जो युवा है उनके दिमाग में मुद्दा क्या है इस बार? अरे यहाँ तक हम आ सकते हैं, एकदम आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं।
कोई बात नहीं सौरभ, आज मतदान का दिन है,
एक मिनट, एक मिनट रुक जाइए। नहीं नहीं, एकदम जी।
चलिए कोई बात नहीं, सिक्योरिटी की जिम्मेदारी है, लेकिन एक तरीका भी है क्योंकि मीडिया भी अपनी जिम्मेदारी वहां पर निभा रहा है और सौरभ लगातार वोटर से ही बातचीत करने की कोशिश वहां कर रहे हैं।
वैशाली की लड़ाई काफी रोचक है क्योंकि एक तरफ बाहुबली मुन्ना शुक्ला हैं तो दूसरी तरफ veena devi हैं जो पिछले बार भी वो सांसद रह चुकी है और इस बार भी वो ljp के सीट पर मैदान में है। और सुबह से ही लोगों की जो कतार है वह काफी लंबी है और लोगों में एक उत्साह नजर आ रहा है सुबह से ही, और लोग यहाँ पर आ रहे हैं और उनका यही कहना है कि पहले हम मतदान करेंगे और उसके बाद ही जलपान करेंगे। हमारे साथ कुछ लोग भी हैं, उनसे भी बात करेंगे। ये बताइए कि इस बार मुद्दा क्या है आप लोगों के सामने, वैशाली की जनता के सामने मुद्दा क्या है, किन मुद्दों के आधार पर आप लोग वोट कर रहे हैं?
ये लोग जो अपने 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 हर प्रकार मुश्किल जो चाहते हैं कि ये खड़ा हो, इसके बाद हमारा ये प्रॉब्लम दूर हो, अपने अपने हर रंग का अपना अपना प्रॉब्लम।
इस एरिया की अगर बात करें तो जो समस्या थी, जो प्रॉब्लम के बारे में आप बता रही हैं, वो दूर हुआ या वो अभी भी?
तो ऐसा तो कुछ दूर है, कुछ तो बाकी ही है।
कुछ दूर हुआ, कुछ बाकी है। कुछ और भी लोग हैं, उनसे भी बात करेंगे। ये बताइए कि आप लोगों के मन में मुद्दा क्या है? आप लोग वोट करने जा रहे हैं तो दिमाग में मुद्दा क्या चल रहा है?
विकसित भारत को बनाना है, ठीक है, विकसित भारत बनाना है।
सर ये बताइए कि जो युवा है उनके दिमाग में मुद्दा क्या है इस बार? अरे यहां तक हम आ सकते हैं, एकदम आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं।
कोई बात नहीं सौरभ, आज मतदान का दिन है।
एक मिनट, एक मिनट रुक जाइए। नहीं नहीं, एकदम जी।
चलिए कोई बात नहीं, सिक्योरिटी की जिम्मेदारी है, लेकिन एक तरीका भी है क्योंकि मीडिया भी अपनी जिम्मेदारी वहां पर निभा रहा है और सौरभ लगातार वोटर से ही बातचीत करने की कोशिश वहां कर रहे हैं।